है यह विल्कम बैक टो पिक्सव एडिट सो आज हम इस वाली इमेज को बहुत ही अच्छे से ब्लेंड करेंगे कुछ इस तरह ही एडिटिंग करेंगे तो वीडियो को पूरी लास्ट तक देखना वीडियो बहुत इंट्रेस्टिंग है बहुत सिखने को मिलेगा पूरा वाइ सब्सक्राइब को यह वाली बैग्राउंड ओपेन कर लेना है सो डॉंट वरी आपको लिंक देखन में जाएगे तो वाँसे डाउनलोड कर सकते हो उसके बाद गाइस सबसे पहले चलेंगे एफेक्ट पे और यहां पर बलर वाले ऑप्शन पर चलेंगे और सेलेट करेंगे लेंस ब्लर और लेंस ब्लर को अच्छे से अड़ेस्ट करना है लेडियस हटी रखना है और लाइटिंग अपने हिसाफ से रख सकते हो उसके बाद यहां पर इरेजर टूल पे चलेंगे और जो नीचे का बैग्राउंड है उसे आप हलके से हम यहां पर इरेस्ट करेंगे तो ब्रश तो इरेजर अपने हैसाब से एड़ेस्ट कर लेना करेंगे तो अब यहां हाँ से ड़न करते हैं करने के बाद गाइस अब यहां पर सब्सक्राइब आड़ फोटो करेंगे तो एड़ फोटो करने के बाद अपको अपने सब्जेक्ट को अच्छे से यहां पर एड़ेस्ट करना है अच्छे से प्लेस्ट करना है और प्लेस्ट कर लेंगे फिर उसके बाद उसकी एड़ेस्ट करनी है क्योंकि देख रहे हो बिल्कुल मैच नहीं कर रही है स्थोड़े से इंक्रीज करते हैं क्लारीटी को भी हमाँ पर छोड़ देंगे और यहाँ पर सैटुरेशन को कम करेंगे हुआ हम देख सकतो हलका हलका यहाँ बैग्राउंड से मैच कर रहा है थोड़ा से करेंगे है अधर को यहांप करेंगे और हलके से कम करने कर तेमप्रेचर भी थोड़ा कम करेंगे और सब्सक्राद ने वाल जब अब याइख सी से करेंगे और दरत करने के बाद तो यहां पर हमने इसे डन कर लिया अच्छे से अब हम चलेंगे इसकी सबसे जो मेन पार्ट है लाइटिंग पर तो लाइटिंग करने के लिए आपको लेयर वाले आप्शन की जरूरत होती है तो इसलिए हम आगए है ड्रॉट टूल पर इसे ड्रॉट टूल पर आप देख सक करने के बाद आपको बस पेंट कर देना है यहां पर मैं फास्ट फरोट करके दिखा ले रहा हूं कि देख सकतो बिफोर आफ्टर भी और यहां से ब्लेंड करके इसकी जो लेयर है आड रखेंगे ताकि यह ग्लो करें देख सकतो काफी अच्छे ग्लो आज गई है अधिन अधियाब आदि ओरास्ट घ्रेंगे वहां पर बंशाव कर देंगे और देख सकते हैं अधिक तो बहुत ही ऊच्छा एंड और यहां से विफ कर आफ्टर गूंहकर कि देखोएं एखल्के से लाइटिंग सब्ढोर अब यहां पर हल्के हम यहां पर लिट Waiting करेंगे ज़्याद्र मुश्किलमी है, आपको देखना है बस आपको शर्ली बना लेनी आप आ आपको जो कलर यहां चाहिए जहां जहां color आ रही है ज्यादा वहाँ पर हम उस जग़े पर हम color रिम डाइट क्रियेट करेंगे तो color पिकर से वही आपको color ले लेना है और brush को देख सकते हो इस तरह कर लेना है और यहां पर brush adjust करने के बाद अब यहां पर जो एजेज है इसकी जो हमारा सब्जेक्ट है उसकी एजेज पर हमें इसे पेंट करना है और पेंट की इस तरह करना है देख सकते हो पहले हम इसे यहां पर पेंट करेंगे फिर उसके बाद हम यहां पर इसे एरेजर से एरेज करेंगे तो देखना किस तरह हो रहा है कि सबसे पहले मैंने प्रेंट किया अब इरेजर सेलेक्ट किया अब इससे वह जैज इसके बाहर में इसके अंदर साइड से हलके हलके हाँ पर एरेज करूँगा देख सकते हो काफी अच्छी से रिम लाइट रियल लग रही है से यहीं चीज में यहां पर करूंगा इस वाले पर जहां पर ब्लू लाइट ज्यादा आ रही है तो अब देख सकते हो किस तरह मैंने किया है काफी रियलिज्म इससे दिखर के आती है इसे लगता नहीं आपने बहुता फोटो को ऐसे चिपका है बैगरॉन पर अब देख सकते हो काफी रियल लग रहा है और इसे आप प哈哈 λέ GREG नहीं जो सब्देख आपटो के इस देख सकते हो आपि आपको ध्यान रखना है कि आपको लेर को एड ही रखना है वह मत रखना मेंने बस चेक करने के लिए कि डेख सकता देख सो क्लिए और बहुत ही अच्छे से वां प्यारा की क्ट्सारा काम हो गया है और बस इसके ब सिंपल है तो इसलिए मैं लाइट रूम पर नहीं जाओंगा यहीं पर मैं आपको दिखा देता हूं सबसे पहले बास यहां पर हम इसकी हलके सिंक्रीज करेंगे उसके लिए इफेक्ट्स पर चलेंगे और इफेक्ट्स पाइने के बाद यहां पर शार्पिंग वाला ऑप्षन यहां पर यहां पर है तो यहां पर शार्पिंग ऑप्षन कि आप देख सकते हैं इसकी टेक्ट्च्चर भी थोड़े सी बढ़ गई है जो की कासी अच्छी बात है कि यहां पर अब इसकी हाँ आपकरों करना नःतर शेय कर सकते हैं अब यहां से टॉं कर लेंगे और यहां से ड़न करनें गाए इसकी ठोड़ी सी करेंगे तो लाइट्रूम में सिंपल है लेकिन लाइट-रूम में इसकी ज़ुरूरत नहीं थी तो सब्सक् kraber यहां पर कर देख सकते हो लेकिन आप में दिखा दे रहा हूं कि मैं यह काफी अच्छी से यहां पर हो जाय का कि देख सकते हो नहीं है रख至 अगर और यह सब होने के बाद यहां पर डन कर देंगे अगर आपको वीडियो पसंद आए तो बस एक लाइक कर देना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर देना सो देख सकते होरा फोटो बहुत ही अच्छे से कंप्लीट त्यार हो गया है